जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का rojgar sankalp चैनल में। साथियों यहां पर जो है power grid में डिप्लोमा ट्रेनिंग की चार सौ पच्चीस यहां पर वैकेंसी जारी किया गया है। पिछले के मुकाबले इस बार वैकेंसी ज़्यादा है, ठीक है। तो आप सभी को जी जान लगा के इसमें एक प्रयास करना चाहिए कि आपको इसमें नौकरी मिल जाए, ठीक है। तो ये परमानेंट जॉब होने वाला है साथियों। इस वीडियो को कंप्लीट देख लेना है ताकि दोस्तों इस भर्ती जुड़ी आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन और कोई भी डाउट ना रहे, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले हमेशा की तरह अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखना चाहिए, क्योंकि आपको इस चैनल पर hundred percent authentic and genuine government भर्ती के बारे में ही जानकारी दी जाती है। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं इसके रिगार्डिंग यहाँ पर नोटिस आप देख सकते हैं, सबसे ऊपर ही देख सकते हैं लिखा हुआ है power grid. इसके अलावा नीचे आप जाएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं पद का नाम यहाँ पर देख सकते हैं डिप्लोमा ट्रेनिंग और power grid corporation of India limited Maharashtra, एक पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज जो कंपनी है जो ministry of power grid of India के अंतर्गत ये वर्क करती है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं इसमें डिप्लोमा कहने का मतलब किस किस पदों में, जैसे कि डिप्लोमा जिन्होंने इलेक्ट्रिकल से कर रखा है देख सकते हैं सबसे ज़्यादा वैकेंसी उसी में है, तीन सौ चौवालीस है। डिप्लोमा ट्रेनिंग की सिविल की यहाँ पर सिक्सटी एट है और इलेक्ट्रॉनिक्स की यहाँ पर तेरह वैकेंसी है, ठीक है। इसके अलावा फॉर्म कब से चालू होगा, देखिए फॉर्म जो है दोस्तों यहाँ पर जो है अगले महीने यानी कि एक सितंबर दो हज़ार तेईस से फॉर्म भरना चालू हो जाएगा और तेईस सितंबर दो हज़ार तेईस इसकी लास्ट डेट है, ठीक है। ये तो अभी ये शॉर्ट नोटिफिकेशन है, इसके माध्यम से आपको पेपर की भी जानकारी नहीं है ना, इसमें एज कितना मांगा जा रहा है इसकी भी जानकारी नहीं है। लेकिन अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो आपको पूरी कंप्लीट जानकारी यहाँ पर देने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देख लेना है बाकी और जानकारी जानने के लिए, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों मैं जो बाकी की जानकारी रह गई है, सिलेक्शन प्रोसेस, एज वगैरह, यहाँ पर क्या चीज़ रहने वाला है, हर एक चीज़ दोस्तों मैं आपको बताऊंगा। तो ये जो जानकारी मैं आपको बता रहा हूँ पिछले नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पर सारी चीज़ें यहाँ पर आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो पिछली बार भी देख सकते हैं दोस्तों इलेक्ट्रिकल की, सिविल की, इलेक्ट्रॉनिक्स की और एक एक्स्ट्रा और जो वैकेंसी निकाली गई थी दो हज़ार इक्कीस में जूनियर ऑफिस ट्रेनिंग एच आर की, तो ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। इसके अलावा जो है इसमें हम बात करेंगे कि यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बता ही दिया कि जिन्होंने डिप्लोमा या अब इलेक्ट्रिकल से, सिविल से, इलेक्ट्रॉनिक्स से किया हुआ है वो सभी कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब समझते हैं एज। देखिए अगर आप जनरल कैटेगरी हैं, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है, तो यहाँ पर जो है मैक्सिमम एज यहाँ पर सत्ताईस वर्ष यहाँ पर काउंट किया जाएगा। एक और चीज़ ध्यान रखना है, जो फॉर्म भरने की लास्ट डेट होती है वही दोस्तों एज में कंसिडर किया जाता है, मतलब उस डेट तक आपकी जो उम्र है सत्ताईस वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए अगर आप जनरल ई डब्ल्यू एस के कैंडिडेट है तो, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो है O B C N C L के लिए यहाँ पर तीस वर्ष है और यहाँ पर एस सी एस टी के लिए बत्तीस वर्ष तक कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सेम यहाँ पर जो है डिप्लोमा सिविल के लिए भी ये काउंट किया जाता है, ठीक है। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखना है, जो आपकी पासिंग परसेंटेज है साथियों सेवेंटी परसेंट से अबव यहाँ पर होना चाहिए, तो ये चीज़ यहाँ पर आपको देखना होगा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे कि यहाँ पर और भी सारी जानकारी दी गई है, लेकिन गवर्नमेंट रूल के हिसाब से जैसे कि जो एस सी एस टी के कैंडिडेट है, ओ बी सी के कैंडिडेट है, उनको दोस्तों गवर्नमेंट रूल के हिसाब से जो एज रिलैक्सेशन का लाभ मिलता है वो उनको मिलेगा। ये चीज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। अभी फुल नोटिफिकेशन आएगा तो उसमें भी सेम एज it is ऐसा मेंशन किया होगा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे कि यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जैसे कि diploma training electrical के लिए यहाँ पर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, सिविल के लिए भी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए भी आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यहाँ पर होने वाला है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों आपको जो है जो रिटन टेस्ट है उसके बारे में यहाँ पर क्लियर करके बताया हुआ है। जो आपका रिटन टेस्ट यहाँ पर होगा ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे और दो घंटे का समय आपको मिलेगा, ठीक है। और जो आपका रिटन टेस्ट होगा दो पार्ट में होगा। पहले पार्ट में दोस्तों जो आपका टेक्निकल है, जैसे कि कोई इलेक्ट्रिकल सा है तो इलेक्ट्रिक से रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, सिविल से है तो सिविल से रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिलेगा, इलेक्ट्रॉनिक्स है तो इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों एक सौ बीस क्वेश्चन ये टेक्निकल आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। पार्ट सेकंड में आपका जो है एप्टीट्यूड एप्टीट्यूड टेस्ट हो गया पचास क्वेश्चन, जिसमें वोकेबलरी हो गया, verbal comprehensive, quantity aptitude, reasoning ability और ability to determine data sufficiency, inter interpretation, ये सारी चीज़ें इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन देखने को एग्जाम में मिलेगा, ठीक है। और इसमें दोस्तों नेगेटिव मार्किंग भी होती है, वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग होती है इसमें पिछले के मुकाबले, लेकिन इस बार जब फुल नोटिफिकेशन आएगा हो सकता है चेंज हो जाए, लेकिन यहाँ पर जो है चेंज नहीं होता है तो as it is one fourth he negative marking यहाँ पर होगी, ठीक है। और एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर बता रखा है कि आपका कितना नंबर लाने पे आपको पास माना जाएगा, तो ये चीज़ें यहाँ पर बता रखा है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे अनरिजर्व जो कैटेगरी वाले हैं या अनरिजर्व वैकेंसी यहाँ पर बता रखा है मिनिमम फोर्टी परसेंट तो लाना है और at least thirty percent in each part, मतलब जो भी दो पार्ट है ना, पार्ट ए पार्ट टू, मतलब पार्ट वन पार्ट टू, तो यहाँ पर हर एक पार्ट से तो थर्टी परसेंट तो लाना है और ओवरऑल बात करें तो फोर्टी परसेंट से अबव होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर रिजर्व कैटेगरी वाले हो गए, जैसे एस टी वाले हो गए, उनके लिए दोस्तों यहाँ पर जो है मिनिमम थर्टी परसेंट तो लाना ही है और जो है जो ईच पार्ट है उससे ट्वेंटी फाइव परसेंट से होना ही चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर होने वाली है, ठीक है। तो इस चीज़ को विशेष तौर पर ध्यान जरूर रखना है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जानकारी थी, जिनको भी अभी तक इस भर्ती के बारे में कुछ भी जानकारी नहीं थी तो यहाँ पर उनको ये जानकारी लग गया होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों मैंने आपको यहाँ पर पेपर के बारे में बता दिया, एज के बारे में बता दिया, कब से फॉर्म भरना चालू हो रहा है, लास्ट डेट क्या है, हर एक चीज़ मैंने आपको बता दिया, ठीक है। फिर भी कोई कंफ्यूजन कोई डाउट रह गया हो तो कमेंट में जरूर लिख के पूछ लेना है, ठीक है। और इस वीडियो को अपने सभी मित्रों तक शेयर भी कर देना है, ठीक है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद।